हेलो दोस्तों मैंने अभी अभी Prime Video पर बारबेरियन नाम की एक हॉरर थ्रिलर मूवी देखकर कंप्लीट की है। मूवी hindi में अवेलेबल हो गई है अभी कुछ दिनों पहले ही। ओरिजिनली 2022 में फिल्म रिलीज हुई थी एंड मैंने कल रात को विकीपीडिया पेज खोल कर देखा था इस मूवी का, तो वहाँ पर मैंने पढ़ा कि हॉरर है, थ्रिलर है, तो मुझे एक्साइट करने के लिए इतना काफ़ी था। फिर मैंने ये और पढ़ लिया कि मूवी को पॉजिटिव रिव्यूज मिली थी एंड भाई साहब मूवी का जो हॉरर है, थ्रिल है, टेंशन है, सस्पेंस है, इंटेंसिटी है एंड जो मूवमेंट है, एलिमेंट है, ट्रीटमेंट है, वो अमेजिंग है। मतलब मुझे ये कहना चाहिए कि मूवी फाड़ के रख देती है पूरी पूरी तरह से। कुछ चीज़ें यहाँ पर इतनी भयानक हो जाती हैं कि मैंने मूवी पॉज कर दी थी डर की वजह से, मुझसे नहीं देखी जा रही थी। मैंने बाहर तक गया, 2 मिनट का एक मिनट का एक ब्रेक लिया, वापस लौट कर आया। हालांकि मूवी में ना तो पैरानॉर्मल कुछ भी है और ना ही सुपर नेचुरल है, उसके बावजूद जो चीज़ें जिस तरीके से यहाँ पर होती हैं, यार क्या ही कहना, जस्ट अमेजिंग यार। मतलब फिल्म का जो ट्रीटमेंट है, एग्जीक्यूशन एंड हॉरर सीन्स को जिस तरीके से यहाँ पर रखा गया है, उनको हमारे सामने प्रेजेंट किया गया है, वो अमेजिंग है, देखकर मज़ा आता है। एंड पिछले दिनों मैंने the conference नाम की फिल्म देखी थी नेटफ्लिक्स पर, जिसका हॉरर कहीं ना कहीं अच्छा था। एंड एक फिल्म और देखी थी जो भयानक थी, वो थी इविल डेड राइज। एंड अब ये देखी है जिसने मुझे हॉरर के नाम पर पूरी पूरी तरह से सेटिस्फाई किया है। चीज़ें यहाँ पर कुछ यूँ हैं कि एक लड़की है जिसका नाम है टेस, वो ब्राइटमोर मिशिगन के इलाके में जाती है, एक रूम लेती है रेंट पर। अगले दिन उसको जॉब का इंटरव्यू था, तो वहाँ पर वो जाकर देखती कि उस घर में ऑलरेडी एक लड़का रह रहा है रेंट पे ही। तो पहले तो एक ही घर दो लोगों को रेंट पे कैसे मिल गया, तो चलो ठीक है वो लोग एडजस्ट कर लेते हैं। फिर चीज़ें कुछ यूँ होती हैं कि वो लड़की सो जाती है अपने कमरे में, फिर वो जागती है, कुछ कुछ खटपट हुई, वो उठी, उसने जाकर देखा उस लड़की की तरफ जिसका नाम है यहाँ पर है कीथ। वो सोता है, कुछ बड़बड़ाता है, तो वही अपने आप में काफ़ी थ्रिलिंग हो जाता है। फिर उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे बढ़ती हैं। लोग कहते हैं कि मतलब जिस लड़की से मिलने के लिए वो आई थी, जिसके साथ इंटरव्यू उसका था, वो कहती है कि तुम वहाँ रह रही हो। मतलब वो डाउट करती है कि वो ये वहाँ कैसे रह रही, जैसे जो उसको पता हो कि उस घर में या उस इलाके में क्या है। वो वहाँ जाती है, जाकर वो बस यूँ ही फिजूल में ही, यहाँ पर बहाना ये दिया गया है कि वो टॉयलेट पेपर लेने के लिए बेसमेंट में गई हुई थी उसके घर में। वहाँ पर जाकर ये लोग हमेशा यही करते हैं कि किसी नई जगह जाते हैं तो इनको पता हो ना हो एक्सप्लोर करने लग जाते हैं। तो वहाँ पर वो एक्सप्लोर करती है, फिर चीज़ें कुछ गड़बड़ होती हैं, लेकिन फिर कुछ नहीं हुआ, चलो ठीक है। कीथ वहाँ जाता है उस बेसमेंट में। एंड हॉरर के नाम पर मैं ये मानता हूँ कि मैं कितना भी बता दूँ हॉरर ये था वो था सीन्स क्या था, लेकिन जब तक आप खुद नहीं देखोगे, खुद एक्सपीरियंस नहीं करोगे, आपका जो डर है वो मज़ा ख़राब नहीं होगा। तो जब कीथ वहाँ गया बेसमेंट में और उसके बाद लगभग 41 मिनट के दौरान वो सीन था, उसने मुझे मतलब हिला के रख दिया। मेरी जो हार्ट बीट थी वो अचानक से ऊपर चली गई थी, इतना भयानक वो सीन था, मतलब यार क्या ही कहना। पहले तो एक पतली सी गली है, मतलब सुरंग कहना चाहिए इसको, एंड अंधेरा है पूरी तरह से, ना दाएं की जगह है ना ना दाएं बाएं ज़्यादा जगह है, बस वो खड़ी हुई है, पूरी तरह से अंधेरा है एंड कोई भाग कर आता है वहाँ पर। एंड उसके बाद जो होता है वो भयानक था। फिर चलो ठीक है, मूवी बढ़ते जाती है, फिर पहुंचती है AJ नाम के कैरेक्टर पर, जो उस घर का मालिक है। उसकी अपनी निजी ज़िंदगी में थोड़ी तंगी है, वो घर बेचने का डिसाइड करता है, वो वहाँ पहुँचता है उस घर में। फिर क्या होता है वो आप फिर देखना। तो जिस तरीके से वो AJ उस घर में अंदर, उसको पता चला कि घर के अंदर बेसमेंट है, बेसमेंट में एक गलियारा है, सुरंग जैसी है, वो उसमें घुसता जा रहा है एंड उसको लगता है कि घर में ऑलरेडी कोई है, तो वो हेलो हेलो करते हुए अंदर घुसता जाता है। एंड जैसे जैसे वो घर में घुस रहा था, मेरी हार्ट बीट ऊपर जा रही थी। मतलब वहाँ पर जाकर मैंने पॉज कर दिया था कि भाई अब नहीं देखी जा रही, क्योंकि चीज़ें बहुत ज़्यादा भयानक हो गई थी। एंड उसके बाद वो वहाँ से निकलकर, कोई वहाँ से निकलकर बेसमेंट से निकलकर भागा, वो कांच तोड़कर, एंड उसके पीछे पीछे जो कोई आता है वहाँ पर, यार क्या सीन था। मतलब यूँ समझो आप कि कोई कैरेक्टर है, पिक्चर का हीरो है, वो भाग रहा है एंड पिक्चर के हीरो के पीछे कोई भयानक सा हथियार लेकर या कुछ लेकर भाग रहा है। पहले तो अंधेरा है, जगह बिल्कुल भी नहीं है भागने की, जो पीछे आ रहा है वो तुमसे तेज भाग सकता है, हीरो से तेज भाग सकता है, तो वो भाग रहा है। तो भाई जाहिर सी बात है कि जो देखेगा, यानी कि ऑडियंस जो देखेगी, उसका मुंह तो मतलब यूं हो जाएगा कि भाग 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 भाग। तो ये वाली जो चीज़ें थी, मतलब मेरा खुद की यार हालत ख़राब हो रही थी। मैं अपनी कुर्सी पर बैठा हुआ था एंड मेरी हालत जो ख़राब हुई थी भाई सब, मैं ये सोच रहा था कि भगवान का शुक्र है ये वो था। भयानक सीन था, बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा इंटेंस थ्रिलर सीन था कि पिछले दिनों शायद मैंने कोई इतना भयानक सीन देखा हो, शायद इविल डेड में ही वो सीन रहा होगा। बहुत भयानक सीन था। एंड उसके बाद चीज़ें और धीरे धीरे आगे बढ़ती हैं और कुछ मज़ा आता है। तो मतलब हॉरर यहाँ पर जो है, पहले तो जिस तरीके से वो अंदर घुसता जा रहा है, फिर वो एक कैरेक्टर वहाँ से भागता है, शीशा तोड़ के बाहर आता है, वो सीन देखना। एंड कीथ जब घुसता हुआ जा रहा था एंड 41 मिनट पर जो कुछ भी हुआ तो वो देखना। तो ये जो सीन्स थे इस फिल्म में वो अमेजिंग है पूरी तरह से। बाकी मूवी में कहानी के नाम पर अच्छा खासा पोटेंशियल था। हालांकि जो 104 मिनट की ये फिल्म है, 1 घंटा 44-45 मिनट की फिल्म है, तो ना तो ज़रा भी डिस्कनेक्ट होने देगी। स्क्रीन प्ले इतना तगड़ा है, राइटिंग इतनी तगड़ी है कि मूवी शुरू होगी एंड 2-2.5 मिनटों में ही आप पूरी तरह से इन्वेस्ट हो जाओगे इस फिल्म में। एंड उसके बाद ना तो ये डिप होती है, ना ठंडी पड़ती है, ना थमती है, एंड ना ही आपको ज़रा भी डिस्कनेक्ट करने देगी। आप ज़रा भी डिस्कनेक्ट हो गए, ज़रा भी बोरियत जैसी चीज़ें यहाँ पर नहीं है। एंड हॉरर है, थ्रिल है, टेंशन है, सस्पेंस है, तो वो ज़रा भी आपको मतलब रुकने नहीं देगा, डिस्कनेक्ट नहीं होने देगा इस फिल्म से। तो एंगेज करके रखती है, डायरेक्शन अच्छा है एंड एक्टर्स की परफॉर्मेंसेस भी तगड़ी है, ज़बरदस्त है, तभी तो मज़ा आता है इस फिल्म के सीन्स को देखने में। तो अंत में जो हॉरर है वो अमेजिंग है। बाकी जो स्टोरी टेलिंग है या राइटिंग है या कहानी जो हो सकती थी उसमें अच्छा खासा पोटेंशियल था और काफ़ी कुछ एक्सप्लोर करके वो हमको दिखा सकते थे, जो नहीं दिखाया गया, तो उस लिहाज से थोड़ा डिसअपॉइंट करती है। लेकिन जो हॉरर है, जो थ्रिल है, जो एक्सपीरियंस ये मूवी आपको देगी या जिसने या इसने मुझे जो एक्सपीरियंस दिया है वो कमाल का था। मतलब मज़ा आ गया, फाड़ के रख दिया पूरी तरह से। एंड मेरी खुद की हालत ख़राब हो रही थी कुछ एक दो सीन्स के दौरान।
क्या ही कहना, कमाल की फिल्म थी। हालांकि मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मूवी में कुछ न्यूडिटी है, कुछ एक महिला है, मतलब ठीक छोड़ो मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन हाँ न्यूडिटी है थोड़ी, फैमिली के साथ नहीं देख पाओगे, देखना है अकेले देखना, फ़ोन पर देखना, एंड जैसे भी देखना हो आप समझ लो। बाकी hindi डबिंग अच्छी है एंड यार हॉरर मतलब क्या ही कहना, जस्ट अमेजिंग यार। वैसे तो जैसा कि मैंने कह दिया मूवी में ना तो सुपर नेचुरल है ना पैरानॉर्मल है, उसके बावजूद जो हॉरर है जो फाड़ के रखने वाला है वो कमाल का है। एंड यहाँ पर जो कैरेक्टर्स हैं उनको थोड़ा और डेवलप किया जा सकता था, जैसे कि कीथ का जो कैरेक्टर है उस एक्टर को हमने बिल नाम है उसका, उसको हमने it film में पेनीवाइज के कैरेक्टर में देखा हुआ है एंड वो कैसल रॉक में भी दिखाई पड़ चुका था। कैसल रॉक नेटफ्लिक्स की सीरीज थी, वहाँ पर भी वो दिखाई पड़ा था। तो परफॉर्मेंस सभी की अच्छी, लेकिन कीथ को थोड़ा और डेवलप किया जा सकता था एंड कीथ का क्या हुआ बाद में वो वहाँ के बाद पता नहीं चला। तो ये थोड़े ड्रॉबैक्स हैं इस फिल्म के। बाकी जो हॉरर है जो मुझे चाहिए था एक्चुअली वो कमाल का है, मुझे बहुत मजा आया मूवी को देखने में। एंड मैं कहूँगा कि हॉरर चाहिए है, थ्रिल चाहिए है, टेंशन चाहिए है तो मस्ट वॉच है, जरूर देखना। एंड इस तरह की मूवी नहीं देख पाते तो दूर ही रहना, नहीं देख पाओगे। एंड कुछ वॉयलेंस भी यहाँ पर अच्छा खासा है। तो ये है मेरी तरफ से भाई 3.5 स्टार 5 में से देखी है। लिख के बताना, आप 10 में से पूछें तो वही रेटिंग रहेगी जो IMDb पर है, 10 में से 7 स्टार्स मेरी तरफ से जरूर देखना अगर हॉरर अच्छा लगता है तो। बाकी वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है क्योंकि मुझे थोड़ा डिटेल में बोलना था इस फिल्म के बारे में। तो ये है, बहुत मजा आया देखने में एंड मैं कहूँगा कि मस्ट वॉच है हॉरर लवर्स के लिए। लिख के बताना देखी है तो, एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you.